Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 16। The total surface area of a hollow cylinder which is open from both sides is 4620 square centimetre. तो total surface area दे दिया है एक hollow cylinder का जो दोनों साइड से ओपन है और दे दिया कितना 4620 स्क्वायर सेंटीमीटर। और area of the base, area of the base ring दे दिया है 115.5 स्क्वायर सेंटीमीटर। तो area of the base ring क्या होता है, ये जो हमारा यहाँ पर जो Base है इसका एरिया दे दिया है, ठीक है। तो ये तो हालो है, हालो होने का मतलब ये है कि जो व्हाइट रिंग बनी हुई है उसके अंदर से जो स्पेस है ये पूरा क्या है, खाली है, पूरा हालो है, ठीक है। और height दे दिया है, height is 7 centimetre, तो ये हो जाएगा 7 सेंटीमीटर, ये height है। करेंगे find the thickness of the cylinder. तो थिकनेस पूछा है, थिकनेस पूछने का मतलब क्या, थिकनेस पूछने का मतलब कि ये लेंथ कितनी होगी यहाँ से यहाँ तक, बस ये मतलब यहाँ भी थिकनेस वही होगी जो यहाँ होगी और ये वाली भी थिकनेस वही होगी जो यहाँ होगी, और यही चारों तरफ का थिकनेस जो है पूछा है कितना मोटा है ये। ओके, तो हम कैसे निकालेंगे उसको, हम जानते हैं कि यहाँ से लेकर के यदि हम इसको सेंटर माने तो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक इन दोनों के बीच में जो ये डिस्टेंस है वो कितना है, कैपिटल आर है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या है, स्मॉल are है, ठीक है। ओके, तो कैपिटल आर में से यदि स्मॉल are minus करेंगे, सॉरी स्मॉल are यहाँ से यहाँ से ना, स्मॉल are जो है वहाँ से नहीं है, यहाँ से है। देखिए स्मॉल are आपका यहाँ से यहाँ तक है, मतलब कि यहाँ से यहाँ तक है बस, तो ये स्मॉल are है। यदि कैपिटल आर में से स्मॉल are minus करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, ये मिल जाएगा थिकनेस। मतलब कि फाइनली आपको निकालना है थिकनेस, मतलब कि capital R minus small R, this is the thickness of the cylinder, hollow cylinder. तो पहले जो दिया हुआ है वो लिख लेते हैं। सॉल्यूशन दिया हुआ है total surface area given is total, total surface area of the hollow cylinder is equal to क्या दिया हुआ है, four thousand six hundred, four thousand six hundred twenty centimetre square, right. अब बताइए तो, तो total surface area का फॉर्मूला क्या होता है। इसका जो फॉर्मूला होता है इट इम्प्लाइज, इसका पहले हम लोग एक्सटर्नल, external surface area निकालेंगे, मतलब एक्सटर्नल curved surface area. तो एक्सटर्नल जो curved surface area होता है वो होता है 2 पाई कैपिटल आर एच, Plus internal curve surface area कितना होगा, two pi small R H, ठीक है, प्लस अब इसका जो Base रिंग का एरिया कितना होता है, तो दो Base रिंग है, यहाँ पर एक Base रिंग यहाँ है और एक ऊपर वाला एक Base रिंग है, तो दोनों का हो जाएगा two pi in bracket capital R square minus small R square is equal to हो जाएगा फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो ये Base रिंग का, यहाँ पर देखिए एरिया ऑफ Base रिंग दिया हुआ है वन हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट फाइव, तो area of base ring, area of base ring क्या होता है, एरिया Base रिंग होता है pi into capital R square minus small R square, यही होता है एरिया ऑफ Base रिंग। ये जो Base रिंग का जो एरिया निकलेगा वो pi capital R square minus small R square होता है, क्योंकि आप यदि बाहर वाले सर्कल में से यदि अंदर वाला सर्कल की एरिया माइनस कर देते हैं तो आपको निकलता है वही area of the base ring, और यही तरीका है निकालने का। और इसी की वैल्यू दे दी है कितना, वन हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट फाइव, मतलब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है क्या वो, ये वाली क्वांटिटी यहाँ पर जो मैं लिखा हूँ यहाँ पर दिया हुआ है कि नहीं, तो टू टाइम्स इतना, टू को छोड़ करके जो इतना क्वांटिटी है यही है, बराबर है एरिया ऑफ Base रिंग। तो इसके जगह पर लिख सकते हैं हम one hundred fifteen point five square centimetre, means हम लिख सकते हैं यहाँ पर। अब देखिए इन दोनों में से हम कॉमन ले लेंगे कुछ, तो टू पाई एच कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ बचेगा कैपिटल आर प्लस यहाँ बचेगा स्मॉल आर, ओके, प्लस यहाँ बचेगा टू टाइम्स, ठीक है, यहाँ होगा क्या, यहाँ हो जाएगा टू टाइम्स ये pi into capital R square minus small R square की वैल्यू जो होती है one fifteen point one hundred fifteen one hundred fifteen point five centimetre square, ठीक है, इज इक्वल टू हो जाएगा फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी। अब यहाँ पे मल्टीप्लाई करके इधर माइनस करेंगे और यहाँ पर एक रिलेशन निकाल लेंगे कैपिटल आर और स्मॉल आर में, तो ये हो जाएगा टू इंटू पाई की वैल्यू जो है नहीं दिया है कुछ भी, तो हम ट्वेंटी बाई सेवन रखेंगे, कुछ नहीं दिया यहाँ पे, इंटू एच की वैल्यू height कितना दिया हुआ है, सेवन दिया हुआ है, और ये capital R plus small R वैसे ही रहने देंगे, प्लस यहाँ मल्टीप्लाई करके इधर माइनस करिए, तो हमें पहले ही कर देना चाहिए, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा four thousand six hundred twenty minus, multiply करके माइनस करिए, टू फाइव जा टेन, टेन का zero, one carry over, two five जा टेन, टेन वन इलेवन, और one carry over, two one जा टू और टू वन थ्री और टू वन जा टू, और एक डेसिमल लगेगा यहाँ पर, मतलब कि टू हंड्रेड थर्टी वन आएगा एक्चुअली, तो हम यहाँ से डेसिमल हटा ही देते हैं, फाइनली टू हंड्रेड थर्टी वन आ जाएगा। अब यहाँ माइनस कर लेते हैं, तो माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, जीरो में से यदि वन माइनस करेंगे नाइन आएगा, क्योंकि टेन हो जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे इलेवन बचा, वन बचा, वन में से थ्री नहीं जा पाएगा तो इलेवन हो जाएगा, इलेवन में से थ्री जाएगा एट होगा, ओके, अब यहाँ पर फाइव बचा, फाइव में से टू जाएगा थ्री, और ये फोर तो रहेगा ही, तो four thousand three hundred eighty nine centimetre square हो जाएगा। मतलब इतना बराबर इतना आ गया। अब यहाँ पर capital R plus small R निकाल सकते हैं। देखिए यहाँ पर seven into seven, seven into seven cut जाएगा, और यहाँ पे हो जाएगा capital R plus small R is equal to जो भी इधर बचा हुआ है क्वान्टिटी उससे हम डिवाइड करेंगे राइट साइड में, तो ये है आपका four thousand three hundred eighty nine में डिवाइड कर देंगे टू इंटू ट्वेंटी टू से, मतलब कि फोर्टी फोर से, ठीक है। क्या ऊपर नीचे कटेगा कुछ, तो इलेवन से कट सकता है, तो इलेवन, इलेवन फोर जा फोर्टी फोर, इलेवन से कटा दीजिए, इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री होगा तो कितना बचेगा, टेन बचेगा, टेन बचेगा तो वन हंड्रेड एट हो जाएगा, और वन हंड्रेड एट में ले जाएंगे तो इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन हो जाएगा, और कितना बचा फिर से नाइन बचा, तो नाइन नाइन और नाइन मिलकर कितना हो जाएगा, नाइन्टी नाइन हो जाएगा, और इलेवन नाइनटी, इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन हो जाएगा, मतलब कि आगे आपका finally three hundred ninety nine upon four. तो यहाँ आ गया इतना, मतलब कि ये एक रिलेशन आ गया, ठीक है, capital R plus small R बराबर three hundred ninety nine upon four centimetre, ठीक है। तो हम इसका यूज करेंगे आगे, आ, कहाँ यूज करेंगे ध्यान समझिएगा कैसे। तो area of the base ring दिया हुआ है इतना, तो सिंस दिया हुआ है यहाँ पर area of, area of the base ring, area of the base ring is equal to दिया हुआ है यहाँ पर one hundred fifteen point five, one hundred fifteen point five centimetre square, और area of the base ring क्या होता है, पाई इतना, तो हम यहाँ पर फार्मूला यूज कर लेंगे, pi times capital R square minus small R square equal to हो जाएगा वन हंड्रेड फिफ्टीन पॉइंट फाइव। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, हम ये capital R square minus small R square को ब्रेक कर देंगे, जैसे कि यहाँ पर A square minus B square के रूप में फार्मूले से, तो मिल जाएगा capital R minus small R, फिर capital R plus small R, ठीक है। ऐसे ब्रेक कर देंगे, यहाँ भी ब्रेक करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा pi capital R minus small R, फिर capital R plus small R equal to one hundred fifteen point five. अब यहाँ पर पाई की वैल्यू जो है ट्वेंटी टू बाई सेवन है, और इसकी वैल्यू तो निकालनी ही है आर माइनस कैपिटल आर की, और आर प्लस आर की जो वैल्यू है यहाँ पर दिया हुआ है, तो यहाँ वैल्यू रख देंगे into three hundred ninety nine upon four.
equal to one hundred fifteen point five, ठीक है। अब जो भी यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में है उसको राइट हैंड साइड में ट्रांसपोज कर देंगे और जो आएगा उसको सॉल्व करके हम आर माइनस स्मॉल आर की वैल्यू जो है फाइंड करेंगे, और यही जो इस capital R minus small R की वैल्यू जो आएगी वही होगी थिकनेस ऑफ द cylinder. तो सॉल्व कर लेते हैं, तो यहाँ मिलेगा one hundred fifteen point five multiplied by, देखिए जो डिनोमिनेटर में होगा उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई कर देंगे यहाँ पर seven multiplied by four whole upon, यहाँ पर ट्वेंटी टू नीचे आएगा इंटू ये थ्री नाइन्टी नाइन आ जाएगा, थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन। अब ऊपर और नीचे कैंसिल आउट करना है, चलिए टू से कटाते हैं, टू टू जा फोर और टू वन जा टू, टू वन जा टू, और ये डेसिमल देखिए डेसिमल यहाँ पर है ना, डेसिमल को हम हटा सकते हैं यदि हम टेन से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पर जीरो बढ़ा देते हैं, ये डेसिमल हट जाएगा। तो इस डेसिमल को हमने क्या किया, इरेज कर दिया, हटा दिया। अब यहाँ पर सॉल्व करते हैं तो इलेवन से कटेगा, इलेवन वन जा इलेवन और ये कट जाएगा पूरा कंप्लीट, इलेवन वन जा इलेवन एक बार जाएगा और नहीं जा पाएगा फाइव में तो जीरो बढ़ाएंगे, फिफ्टी फाइव लेंगे, इलेवन फाइव जा फिफ्टी फाइव, मतलब क्या आ जाएगा वन हंड्रेड एंड फाइव। अब यहाँ पर देखिए ये फाइव से कट जाएगा, ये सेवन से कट जाएगा, सेवन वन जा सेवन कटेगा सेवन से, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव फोर बचा फोर्टी नाइन, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है और ये जीरो बच गया। उसके बाद यहाँ ऊपर नीचे कटेगा। अब यहाँ पर हम कर फाइव से कैंसिल आउट करेंगे, फाइव से तो फाइव टू जा यहाँ से हो जाएगा फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, यहाँ से हो जाएगा फाइव वन जा फाइव और यहाँ पर हो जाएगा फाइव वन जा फाइव, एक बार और फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, टू बचा ट्वेंटी, फाइव फोर जा ट्वेंटी, ठीक है, वन हंड्रेड फोर्टीन आ गया। अब यहाँ टू से कट जाएगा, ये टू वन जा टू और ये कटेगा तो टू फाइव जा टेन, टू फाइव जा टेन और वन बचा फोर्टीन एंड टू टू सेवन जा फोर्टीन, ठीक है, फिफ्टी सेवन। अब कोई भी मिस्टेक नहीं हो रहा है यहाँ पर, मतलब फाइनली आ गया है twenty one upon fifty seven. अब यहाँ पर सेवन सेकेंड थ्री से कैंसिल आउट हो जाएगा ये दोनों में से, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन और थ्री वन जा थ्री, कितना बचा टू बचा ट्वेंटी सेवन, तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, मीन्स आ गया आपका seven upon seven upon sorry seven upon nineteen, seven upon nineteen क्या हो जाएगा सेंटीमीटर, और यही आपकी होगी क्या थिकनेस। तो R minus R is equal इतना आ गया, तो hence, hence thickness of the hollow cylinder cylinder and that will be capital R minus small r is equal to seven upon seven upon nineteen centimeter. This is your answer. Okay, thank you so much for watching. Bye.